ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज के नतीजों की। दूसरी तिमाही में मोतीलाल ओसवाल का मुनाफा 110 परसेंट बढ़ा है, जबकि आय में इकहत्तर परसेंट का उछाल आया है। नतीजे और कैपिटल मार्केट के ट्रेंड पर बात करने के लिए हमारे साथ मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज के चेयरमैन raamdeo agrawal जुड़े हैं। रामदेव जी, गुड आफ्टरनून। लग रहा है आपकी इस समय पाँचों उंगलियाँ घी में।
<laughs> गुड आफ्टरनून।
इतने शानदार Numbers आए, ये क्या मतलब आपने सोचा था कि, कि ये इस तरीके का टर्न अराउंड और इस तरीके से Numbers बलून अप होंगे?
हेलो। आ, <clears throat> इतना जल्दी होगा तो अंदाज नहीं था, लेकिन आ, जो पावर ऑफ टेलविंड है, जो बिजनेसेस में जो टेलविंड है कैपिटल मार्केट्स में, मार्केट्स में, आ, उसका नतीजा है। बिकॉज मोतीलाल ओसवाल बहुत फोकस कंपनी है, it's a capital market company, तो उसके सब जितने भी रास्ते हैं कैपिटल मार्केट्स में आने के, चाहे वो ब्रोकिंग हो, चाहे इंस्टीट्यूशनल ब्रोकिंग हो, एसेट मैनेजमेंट हो, वेल्थ मैनेजमेंट हो, हर तरीके से क्लाइंट जब कैपिटल मार्केट को एक्सेस करने की कोशिश करता है तो हर बिजनेस में हम लोग, हम लोग का प्रेजेंस है। और जब कैपिटल मार्केट में बूम होता है तो आई थिंक सब बिजनेसेस को फायदा होता है। तो वही हुआ है इस क्वार्टर में भी, करीब पैंतालीस छियालीस प्रतिशत से टॉप लाइन बढ़ा है और पचास बावन प्रतिशत से थोड़ा सा ऑपरेटिंग लिवरेज होने के कारण से बावन तिरपन परसेंट से नेट प्रॉफिट बढ़ा है। सो ये जो पाँच सौ, पाँच सौ चालीस, पाँच सौ पचास करोड़ का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि क्यू ऑन क्यू भी पच्चीस टका बढ़ा है। मतलब सेकंड क्वार्टर में फर्स्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट पच्चीस प्रतिशत बढ़ा है और ईयर ऑन ईयर तो फिफ्टी थ्री परसेंट बढ़ा है।
रामदेव सर, ये क्वार्टर भी ऐसा था जिसमें मार्केट बहुत ही शानदार रहा है। अब थोड़े से हो सकता है टफ क्वार्टर्स भी आ जाएँ, जैसे अब ये मार्केट करंट मार्केट चल रहा है, थोड़ा टफ चल रहा है, तो कितना हम लेकिन एज्यूम करें कि आ, ये जो Numbers हैं इस तरीके के, आ, इसमें से कितना रिपीट आप कर सकते हैं बेसिकली?
ऑपरेटिंग साइड में कोई प्रॉब्लम नहीं। ऑपरेटिंग साइड में मतलब पच्चीस प्रतिशत जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ है वो नहीं आएगा, डेफिनेटली नहीं आएगा, लेकिन जो जैसे इस क्वार्टर में पाँच सौ चालीस करोड़ का जैसे मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया, तो अगले क्वार्टर में पाँच सौ पचास, पाँच सौ साठ थोड़ा सा इफेक्ट आएगा इसका, क्या नाम है, ब्रोकिंग का जो एफ एंड ओ का हो रहा है उसी कारण हो सकता है कि इस क्वार्टर में फ्लैटिश आए, फाइव फोर्टी आए, मे बी फाइव थर्टी हो सकता है। सो वो उस टाइप का ये आएगा, क्या नाम है, नंबर आएगा, थोड़ा सा सबड्यूड रहेगा because of this F and O impact. And then again from next quarter onwards again quarter on quarter मेरे हिसाब से पाँच परसेंट सात परसेंट इंप्रूवमेंट फिर चालू हो जाएगा।
इस बीच रामदेव जी, क्योंकि आपने मैं, मेरा अगला सवाल वही था कि ये एफएनओ में जो थोड़े से रिस्ट्रिक्शंस या फिर नॉर्म्स टाइटन हो रहे हैं उसका क्या इम्पैक्ट आएगा, लेकिन उस जवाब, सवाल का जवाब आपने दे दिया। मैं आपसे ये समझना चाह रही हूँ कस्टमर बेस अब यहाँ से आप कितना और बढ़ता देख रहे हैं, इस क्वार्टर के अंत तक कहाँ पहुँचे हैं और रफली कुछ अंदाजा है कि यहाँ पर किस तरह की ग्रोथ देखने को मिल सकती है?
देखिए, कस्टमर बेस तो पूरा इंडस्ट्री का बहुत रैपिडली बढ़ते जा रहा है। आप समझ लीजिए करीब 40 मिलियन कस्टमर ऑन 180 मिलियन, तो समझ लीजिए आप 20 से 25 प्रतिशत तो पूरा इंडस्ट्री का एक्सपांशन हो रहा है, 25 प्रतिशत। अब उसमें जो तो उसमें आप कितने, आपके टारगेट कस्टमर कितने हैं और वो कितना बढ़ सकता है, तो उसमें क्या है कि आप सी हम लोग का प्रेजेंस जो है करीब 98% ऑफ द पिन कोड्स में है all over India. It is the ultimate, it's a very large franchise system और ये मेरे ख्याल से इंडिया का बिगेस्ट फ्रेंचाइजिंग कंपनी है। तो ये पूरे कंट्री में है इसका ये नेटवर्क मोतीलाल ओसवाल का। तो हम देख रहे हैं कि भाई बिजनेस जो है सब तरफ से आ रहा है, नए clients tier two, tier three, tier four सब जगह से आते जा रहे हैं। बहुत एक्साइटमेंट है और अभी तो ब्रोकिंग हो रहा है, फिर उसके बाद जो जो दूसरे प्रोडक्ट्स हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन जो है म्यूचुअल फंड का, पीएमएस का, एआईएफ का, नए अनलिस्टेड शेयर्स का या और दूसरे रीट्स का, तो जो डिस्ट्रीब्यूशन का बिजनेस जो है वो बहुत बड़ा अभी अपॉर्चुनिटी है। ब्रोकिंग तो हो ही रहा है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन में हमारा भी सिर्फ क्रॉस सेलिंग सिर्फ 10-12 प्रतिशत ऑफ द दस बारह परसेंट हो रहा है उसका क्या नाम है ब्रोकिंग का, वो हम लोग की बढ़ाने की बहुत ज़्यादा मंशा है। तो उसके लिए बड़ा टीम बनाया जा रहा है और काफ़ी एफर्ट है उसमें। सो जैसे जैसे भी आगे बढ़ेगा उसका भी इफेक्ट आना चालू हो जाएगा।
हम्म, सारे पार्ट्स पे रामदेव सर आपने ऑलमोस्ट बात कर ही ली है। वेल्थ मैनेजमेंट पे मैं आ रहा था, उस पर भी आपने टेक दे ही दिया। अनलिस्टेड पे सेगमेंट पे मैं आ रहा था, उस पर भी आपने अपना व्यू दे ही दिया। अच्छा सर, ये वीकली एक्सपायरीज तो चली गई। मैं तो आपकी टीम को बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ, आप लोग वीकली एक्सपायरी पे बहुत अच्छा काम करते थे, सारी लिमिट्स एग्जॉस्ट कर देते थे। वीकली एक्सपायरीज का जाना <laughs> और साथ ही साथ अब डेरिवेटिव लॉट्स का 15 टू 20 लैक्स की रेंज में जाना, आप अपने क्लाइंट्स बेस को समझते हैं सर, क्या इंपैक्ट पड़ेगा इससे, या फिर ये भी सिस्टम में धीरे धीरे इंडल्ज हो जाएगा?
नहीं देखिए, पहले तो अभी पहली बार हो रहा है तो किसी मालूम नहीं कि कितना इम्पैक्ट आएगा। आ, हमारा जो है करीब 40 percent of our all the broking revenues, retail broking revenue is dependent on F and O. अब वो उसमें कितना इफेक्ट आएगा, इसमें मतलब 50 प्रतिशत कम होगा, तो वो आपका समझ लीजिए 20 टका ब्रोकिंग रेवेन्यू का होगा, उसका 60 परसेंट मतलब समझ लीजिए आप 10-12 प्रतिशत जो है पूरे कंपनी का टॉप लाइन गिर सकता है और उसमें काफ़ी 15-20 प्रतिशत उतना जितना गिरेगा उससे ज़्यादा थोड़ा प्रॉफिट गिरेगा ही गिरेगा। अब अब इम्पैक्ट कितना पड़ता है और कितने दिन तक रहता है, देखिए क्या है, ये ये इम्पैक्ट तो पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब वो पच्चीस परसेंट से नीचे आता है, तीस परसेंट नीचे आता है, या कस्टमर का बिहेवियर कैसे होता है, क्योंकि कस्टमर को ये सब ट्रेडिंग वो करने की बहुत ज़्यादा आदत पड़ गई है, तो उनको वहाँ से आप निकाल भी नहीं सकते हैं आप। तो ठीक है, मतलब आपने प्रोडक्ट्स विड्रॉ किए हैं, लेकिन क्लाइंट्स किस ढंग से बिहेव करते हैं वो आपको जब नया दौर चालू होगा तभी समझ में आएगा। अच्छा, आपका जो नया रीसेट होगा क्लियरली लोअर लेवल पे होगा, उसके बाद फिर वापस क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो ग्रोथ था वो फिर चालू हो जाता है। तो मेरे को लगता है कि ये जर्नी जो है ये रुकेगी नहीं और नए कस्टमर्स आते जा रहे हैं। ठीक है, थोड़ा सा एक, एक क्वार्टर के लिए थोड़ा सा सेटबैक होगा, बट उससे मेरे को लगता है कि जो आगे की जर्नी है, जो पूरा कैपिटल मार्केट का जो बूम है, जो डेढ़ सौ दो सौ मिलियन रिटेल क्लाइंट से आपका तीन सौ चार सौ मिलियन रिटेल क्लाइंट्स होने वाले हैं और मार्केट का हॉरिजॉन्टल एक्सपांशन होने वाला है, वो रुकने वाला नहीं है। एंड वो हमारा, वो वही हमारी ध्यान में है कि भाई हम उसमें कैसे अच्छा करें। उसी कारण से हमारा एक्सपांशन बहुत जोर से चालू है, मतलब हर जगह हम सीनियर टीम बनाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन बनाते जा रहे हैं, जो क्लाइंट के लिए अच्छा है हम सब करते जा रहे हैं। तो हमको तो कोई ऐसा बड़ा कोई लग नहीं रहा है, लेकिन ठीक है, ये, ये क्वार्टर में थोड़ा सा सेटबैक आएगा उसका।
रामदेव सर, अच्छा, आपका वेल्थ मैनेजमेंट, आपका एएमसी बिजनेस, दोनों के मैं प्रॉफिट देख रहा था, दोनों के प्रॉफिट दो, सवा दो सौ करोड़ के करीब है, ठीक है। तो क्या जो मार्केट में इस समय एक ट्रेंड चल रहा है, क्योंकि वेल्थ मैनेजमेंट को इतनी ज़बरदस्त वैल्यूएशन मिल रही है, एएमसी को इतनी ज़बरदस्त वैल्यूएशन मिल रही है, क्या मोतीलाल ओसवाल की तरफ से भी कभी आगे ये विचार बनेगा कि हर कंपनी को अलग लिस्ट किया जाए instead of one consolidated entity?
देखिए, अभी मोतीलाल ओसवाल का बिजनेस प्लान अभी जो है मैं बता रहा हूँ मैं आपको, आगे जो, आगे तो सब समय के हिसाब से कुछ बदलेगा भी, लेकिन अभी जो प्लान ये है कि भाई इस टाइप का कुछ अलग अलग करने का ये नहीं है, क्योंकि आ, हमारे बिजनेस में सबका एक ऑपरेटिंग प्रॉफिट आता है, उसमें से तीस परसेंट, बीस पच्चीस प्रतिशत जो है हम डिविडेंड देते हैं, उसके बाद जो बचता है पूरा पूरा ट्रेजरी में जाता है। तो ये जो ट्विन इंजन मॉडल है वो तभी वर्क करेगा जब भी कंपनी एक रहेगी। कंपनी यदि आप चार पाँच कंपनी अलग अलग कर देंगे, ठीक है, वैल्यूएशन मिल जाएगा, लेकिन आ, वो वो बिजनेस मॉडल नहीं है हमारा। हमारा बिजनेस मॉडल ये है कि भाई सबको एक साथ रखो और उसमें जो भी, उसमें क्या है, क्रॉस सेलिंग बहुत है, बहुत एक दूसरे का स्ट्रेंथ है, एक का कैपिटल दूसरे का यूज में होता है, एक का कैश फ्लो दूसरे का यूज में आता है, और more particularly capital market treasury हम मैनेज कर पा रहे हैं। तो ये एक अलग बिजनेस, थोड़ा सा हट के बिजनेस मॉडल है from the conventional thing, and that's why it will remain integrated capital market company for many years to come.
Okay. आपका जो होम फाइनेंस का बिजनेस था, एक थोड़ा एक बार वहाँ थोड़ा स्ट्रेस आया था उसको लेकर, अब क्या वो पटरी पे आ गया वापस?
एकदम पटरी में आ गया। It is the cleanest possible home finance company right now. Now it is picking up momentum. अभी uh, इस इस साल में अभी uh, उसका जो रेवेन्यू है वो चार पाँच प्रतिशत से बढ़ा है, लेकिन स्टाफ स्ट्रेंथ बढ़ते आ रहा है और इसका जो मोमेंटम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ते आएगा। और हमको लगता है कि इस साल में जो लास्ट ईयर चार हज़ार करोड़ था उसका इस बार करीब साढ़े चार से पाँच हज़ार करोड़ का एयूएम हो जाएगा। और फिर उसके बाद देखिए उनकी उनका इरादा, उनका बिजनेस प्लान तो काफ़ी बड़ा है, बीस पच्चीस प्रतिशत से उसका एयूएम बढ़ाने का, लेकिन मेरे को लगता है पच्चीस छब्बीस में जो आएगा वो एकदम नॉर्मल अच्छे ग्रोथ के साथ में बहुत अच्छा नंबर आएगा। ये साल टीम बन रही है तो प्रॉफिट में ज़्यादा इजाफा नहीं होगा, लेकिन हाँ बहुत अच्छे से चल रहा है और करीब दस बारह प्रतिशत से ग्रोथ भी आएगा।
हम्म, अच्छा, एक आखिरी सवाल, अब रामदेव सर, मार्केट क्या लग रहा है? I am sure आपके भी काफ़ी क्लाइंट्स वगैरह पूछ रहे होंगे जिस तरीके से करेक्शन आई अब तक कोविड के बाद से जो रैली आई उसमें करेक्शन दिखी नहीं थी, क्या ये प्राइस डैमेज यहाँ से और कंटिन्यू करेगा? और क्योंकि जितनी रिलेंटलेस एफआई की सेलिंग है वो रुक नहीं रही है, और क्या हम बॉटम के करीब हैं या और मार्केट में डाउन साइड दिखती है यहाँ से अभी?
देखिए शॉर्ट टर्म तो मतलब भगवान ही बता सकता है कि क्या होगा, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि चाइना के लिए एडजस्टमेंट था, इंडिया ओवरवेट चाइना अंडरवेट का जो सिचुएशन था उसमें bulk of the adjustment has happened. I mean that that job is done now. अब यहाँ से merits of your corporate earnings, मतलब यहाँ का कॉर्पोरेट कितना स्ट्रांग है कितना वीक है, रेट साइकिल क्या होता है, ऑयल का प्राइस क्या होता है, जियो पॉलिटिकल क्या होता है, वो सब चीज़ आएगा। और लेकिन ये ना भूलें कि ये जो डिकेडल तेजी है, मतलब ये जो आपका रिटेल बूम है, फ्लो है यहाँ का डोमेस्टिक फ्लो, आप देखिए ना पूरा एक लाख करोड़ का उन्होंने बेचा एफ आई ने एक महीने के अंदर में, लेस देन वन मंथ में, almost in three weeks, and yet market is hardly crack by four five percent. तो ये जो स्ट्रेंथ है, रिसिलेंस है, वो कंटिन्यू रहेगा और जिस कंपनी का अच्छा रिजल्ट आएगा उसका उसका कीमत भी बढ़ते चला जाएगा। तो मेरे ख्याल से we are in a perfect bull run. और इसमें ठीक है, मतलब यानी अभी जो अर्निंग स्लो डाउन होने से थोड़ा सा ठहराव आ सकता है बाजार में और करेक्शन आ सकता है, लेकिन करेक्शन हो भी गया थोड़ा सा और शायद हो सकता है थोड़े दिन के लिए और रुका रहे यहाँ पर, बट मेरे को लगता है नहीं कि ये बुल मार्केट जो पर से है that can be broken right now.
नहीं, रामदेव सर, दिक्कत क्या है, इंडेक्स सात आठ परसेंट ही टूटा है। आप, आप बात बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इंडेक्स सात आठ परसेंट कोई बहुत ज़्यादा नहीं होता है।
हाँ।
लोगों के पोर्टफोलियो तीस चालीस परसेंट टूट गए पिछले कुछ दिनों में, स्पेशली अगर मोमेंटम इन्वेस्टिंग वाले पोर्टफोलियो थे तो वहाँ पर बहुत डैमेज आया था पोर्टफोलियोज में।
नहीं, क्लियरली है रिटेल क्लाइंट्स में थोड़ा थोड़ा ये हुआ, लेकिन वो कमाए भी वैसे थे। इंडेक्स यदि पच्चीस परसेंट बढ़ाया तो उन्होंने कमाया भी सौ टका था, तो थोड़ा तो भाई मतलब यानी मतलब यदि आपका दस परसेंट बाजार गिरा, आपका पच्चीस परसेंट गिरा है, तो थोड़ा तो भरना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल।
ऐसा तो नहीं एक ही तरफ होगा ना, आपका यदि अपसाइड आपका है तो डाउन साइड भी थोड़ा बहुत भरना पड़ेगा।
<laughs> <laughs> रामदेव सर बिल्कुल बहुत सही, एकदम सही आपने एनालॉजी दी, एकदम सही बोला आपने। अगर जब वो चल रहा था तब गेन्स भी उतने उससे ज़्यादा सुपरलेटिव थे, तब गिर रहा है तो लॉसेस भी ऐसे रहेंगे। रामदेव सर बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपको एक बार फिर से दिवाली की शुभकामनाएं और आपसे बात करेंगे फिर दिवाली के बाद।
धन्यवाद।
आ,